हेलो एंड welcome भाई, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे BYJU'S KCA CLUB CHAMPIONSHIP T20 की जो कोई मैच होने वाला है यहाँ से Swantos cricket club versus master CC के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में पिक कर सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा उसके बारे में बात कर लेंगे। Pitch Report देख लेते हैं एक बार और लास्ट में हमारी फैंटेसी टीम देख लेते हैं एक बार कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे अवॉइड करके जा सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर कर लेंगे। तो चलिए भी बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो इससे पहले सबसे पहले आपको सब्सक्राइब कर लेना यूट्यूब चैनल को, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट इसी यूट्यूब चैनल पर कवर की जाएंगी। इसके साथ साथ आपको मिलेगा यहाँ से ई सी एस टी टेन की वीडियोस, इसके साथ साथ यहाँ से आपको मिल जाएगा शारजा टी टेन के वीडियोस। तो सारे अच्छे मैच इसकी वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और ऐसे टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और टीम वगैरह आपको वहीं पर टेलीग्राम में मिल जाएगी। तो टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी लिंक अटैच किया हुआ है। इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं करता तो टेलीग्राम में जाके आप सर्च भी कर सकते हो FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली उसे ज्वाइन कर लेना। यहाँ अगर वीडियो अच्छा लग गया तो वीडियो को लाइक और शेयर भी कर देना। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो इस मैच की बात करें तो ये मैच सुबह में नौ बजे सनातना धर्मा कॉलेज ग्राउंड अल्लाह पूजा में खेला जाएगा। बैटिंग के लिए भी अच्छी पिच है और यहाँ से बॉलिंग के लिए भी, दोनों ही को इक्वली सपोर्टेड है। मैं इसके लिए बोलता हूँ क्योंकि कभी-कभी टीम यहाँ से कॉलेप्स होती हुई दिख सकती है, तो कभी-कभी यहाँ से 200 के प्लस भी स्कोर बन जाता है। तो यहाँ से देखने लायक रहेगा कि इवन मैंने यहाँ से 130 रन के आसपास स्कोर मेंशन किया हुआ है, लेकिन हो सकता है 140 150 के आसपास स्कोर बनता हुआ नजर आ सकता है आपको। चेजिंग रिकॉर्ड की बात करें तो 14 मैचेस खेली गई, जिसमें से 11 बार पहले बैटिंग करने वाली टीम को एडवांटेज है। यहाँ से 3 मैच सिर्फ चेजिंग करने वाली टीम ने जीती है। तो जो भी टीम टॉस जीतेगी पहले बैटिंग करना पसंद कर सकती है। सबसे पहले बात करते हैं हम लोग यहाँ से एस डब्ल्यू सी की। तो दो मैच खेली जिसमें से एक जीत के आ रही है, एक मैच हार के आ रही है। मोहम्मद अजरुद्दीन और यहाँ से विनोद मनोहरन दोनों ओपनिंग करवा रहे हैं। और यहाँ से इंपॉर्टेंस की बात करें तो मोहम्मद अजरुद्दीन इंपॉर्टेंस प्लेयर रहने वाले हमारे लिए। देखो केरला की टीम के तरफ से भी बहुत अच्छे यहाँ से एडवांटेज दे चुके हैं और यहाँ से आईपीएल वगैरह में भी खेल चुके हैं, यहाँ से आरसीबी की टीम का हिस्सा रह चुके हैं। तो यहाँ से अनुभव काफ़ी है उनका और उस लेवल का दोनों ही मैच के अंदर परफॉर्मेंस भी दिया है। ऐसे 120 रन के पहले मैच के अंदर सेंचुरी लगा दी थी और वो हमारी टीम के कैप्टन थे। एक बार फिर से हमने उनको कैप्टनशिप बना दिया, बना दिया, जहां पर उन्होंने 44 रन की पारी खेली, लेकिन सिर्फ 27 गेंदों के अंदर। तो काफ़ी दमदार प्लेयर्स है और कभी भी बड़ी पारी खेल खेल सकता है। ऐसे as a captain vice captainship के लिए भी एक अच्छी चॉइस है मोहम्मद अजरुद्दीन। बाकी विनूप मनोहरन की बात करें तो देखो ज़्यादातर पब्लिक की नज़र शायद इनके ऊपर नहीं होगी, लेकिन यहाँ से बैटिंग करवाता है वो ओपनिंग और साथ में दो ओवर्स दोनों ही मैच के अंदर की हुई है। तो बैटिंग से कभी भी आपको अच्छा परफॉर्मेंस दे सकता है। इवन बॉलिंग से अगर एक आधी विकेट भी चटका चटकाता है तो यहाँ से आपके लिए वन साइडेड विनिंग हो सकती है। तो ये डिफरेंशियल वे में आपके लिए एक अच्छी पिक बन सकता है, इनको ट्राई कर सकते हो। अजीनास एम की बात करो तो ओके ओके पिक रहेंगे, अगर कोई अच्छी चॉइस ना मिले तो आप लोग ट्राई कर सकते हो। बाकी स्मॉल लीग के लिए थोड़े से रिस्की रह सकते हैं। बाकी वन डाउन खेलते हैं कभी भी अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं, तो इसके लिए आप इनको लेके जाना चाहो तो जा सकते हो। बाकी बैटिंग की बात करो तो थोड़ी बहुत यहाँ से रिस्की रहेंगे। लिस्टन ऑगस्टिन वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। बैटिंग एवरेज काफ़ी अच्छी है और यहाँ से लास्ट मैच के अंदर फोर्टी सेवन रन की पारी भी खेली थी। लास्ट मैच के इनका सिलेक्शन काफ़ी कम था, लेकिन हमने उनका एडवांटेज पूरा उठाया यहाँ से लिस्टॉन ऑगस्टिन को लेके, तो एक बार फिर से हम उनको लेके जा सकते हैं। बाकी ऐसे के एन हरिकृष्णन की बात करूँ तो ओके ओके पिक रहेंगे। ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करना है आपको, स्मॉल लीग के लिए काफ़ी रिस्की है। यहाँ से जसीर सीएन, ये जो प्लेयर्स मैं यहाँ से मेंशन कर रहा हूँ ना, यहाँ से जो जहाँ पर मैंने ऐसे चेक्स लगा दिए, तो ये ये जो प्लेयर्स हैं इनको आपको ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करना हो तो कर सकते हो, लेकिन स्मॉल लीग के लिए ये प्लेयर्स बिल्कुल नहीं है, इतना थोड़ा आपको याद रखना है। बाकी एन अफराद वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, दोनों ही मैच के अंदर परफॉर्मेंस निकाला है, दोनों ही मैच के अंदर विकेट्स निकाले, तो एज अ प्लेयर हमारे लिए इंपॉर्टेंट पिक्स बन सकते हैं। देखो इन दोनों ही प्लेयर्स का परफॉर्मेंस देख सकते हो, ऐसे एन अफराद और यहाँ से गोहम सॉरी गौतम मोहन और यहाँ से एन अफराद, तो दोनों का परफॉर्मेंस आप देख सकते हो। पहली मैच के अंदर रन किसने बनाए, यहाँ से गौतम मोहन ने बनाए, दूसरी मैच में रन यहाँ से अफराद ने बनाए। पहली मैच के अंदर दो विकेट निकाले यहाँ से अफराद ने, और पिछली दोनों मैच के अंदर विकेट निकाले, लेकिन मोहन को सिर्फ लास्ट मैच के अंदर विकेट मिली है। तो दोनों यहाँ से बैटिंग से बॉलिंग से अच्छा एडवांटेज दे सकते हैं, कभी भी as a player important pick रहेंगे। हरिकृष्णन डी को शायद आज कोई लेके जाए ना जाए, लेकिन एज अ प्लेयर हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। फिफ्टी टू मैचेस के अंदर यहाँ से सिक्सटी यानी कि साठ विकेट निकाले हुए बावन मैचेस के अंदर, तो वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे हमारे लिए। एज अ प्लेयर मैं इनको जरूर लेके जा सकता हूँ। आसिफ सलाम को ट्राई कर सकते हो, इवन मैं खुद अपनी स्मॉल लीग की टीम के अंदर लेके जा सकता हूँ, क्योंकि ये बंदा जो है डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करता है, लेफ्ट आर्म फास्ट गेंदबाज है, और यहाँ से उम्मीद है इनसे ऐसा ही परफॉर्मेंस कंटिन्यू करने की। लास्ट मैच के अंदर दो विकेट निकाले, तो इनका भी सिलेक्शन काफ़ी कम था, और उसी बेसिस पर मैं इनको एक बार फिर से लेना चाहूँगा आसिफ सलाम को। विष्णु पी कुमार ये भी डिफरेंशियल वे में ट्राई कर सकते हो इनको भी। देखो दस मैच के अंदर इक्कीस विकेट निकाले हुए, लास्ट मैच की बात करें तो उनको विकेट नहीं मिली, लेकिन पहली मैच के अंदर परफॉर्मेंस दिया था, यहाँ से इक्कीस विकेट निकाली, दो विकेट निकाली थी, तो हर एक मैच के अंदर विकेट निकालता हुआ नजर आ सकता है। तो Vishnu P Kumar very important pick रहेंगे, मैं अपनी टीम के अंदर लेके जा सकता हूँ। स्टार्टिंग ओवर्स की बात करते हैं यहाँ से एच डी और यहाँ से ए सलाम स्टार्ट करेंगे, और डेथ ओवर्स की बात करते हैं यहाँ से वी पी के यानी कि विष्णु पी कुमार, यहाँ से एच डी यानी कि हरिकृष्णन डी, और यहाँ से ए सलाम आपको डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करते हुए नजर आ सकते हैं। बाकी डेथ से सॉरी बेंच से अगर कोई भी खेलता है तो इनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करा दूंगा, तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलेगा, क्योंकि बेंच पे भी कोई ऐसा प्लेयर्स है जो यहाँ से रिबिन वार्गेस है, अगर खेलते हैं तो इनको सीधा कैप्टन या वाइस कैप्टनशिप के तौर पर आप ट्राई कर सकते हो, क्योंकि बैटिंग से बॉलिंग से दोनों इसे यहाँ से धमाका मचा सकता है। तो बात करते हैं हम लोग यहाँ से टीम मास्टर क्रिकेट क्लब की, तो लास्ट मैच जीत के आ रही है, दमदार जीत हासिल की ऐसे विष्णु राज और यहाँ से आर कुन्नूमेल दोनों ओपनिंग करवा रहे हैं। देखो कुन्नूमेल बहुत ही आला तरीन प्लेयर है, यहाँ से करीबन पचास के एवरेज से छः सौ सड़तीस रन है अठारह मैचेस के अंदर। तो मैं इनको एक बार फिर से अपनी टीम के अंदर मौका देना चाहूँगा, इवन मैं खुद अपनी स्मॉल लीग की टीम के अंदर भी उनको लेके जा सकता हूँ। विष्णु राज इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, लास्ट मैच के अंदर उनतीस रन किए और ओपनिंग करवा रहे हैं, तो इनको लेके जाना थोड़ा बहुत एडवांटेज एडवांटेजेबल हो सकता है। बाकी कृष्णा कुमार, कृष्णा प्रसाद की बात करूँ तो इनकी भी बैटिंग एवरेज काफ़ी अच्छी है तो कभी भी ये बड़ा परफॉर्मेंस दे सकता है। तो इन दोनों प्लेयर्स को आपको थोड़ा सा ध्यान में रख के चलना है। इवन इनको तो मैं बोलूँगा कि इनको स्मॉल लीग में लेके जाइए जाइएगा। बाकी इनको आप डिफरेंशियल वे में जरूर ट्राई कर सकते हो कृष्णा प्रसाद को। भरत सूर्या ने लास्ट मैच के अंदर तैंतीस रन किए, लेकिन बैटिंग ऑर्डर चौथे नंबर पर है और I think शायद अगली मैच के अंदर टॉप ऑर्डर उनका आउट होना थोड़ा बहुत मुश्किल है, लेकिन फिर भी बैटिंग तो आने वाली है भाई, चौथे नंबर पर बैटिंग कर रहे हैं तो थोड़े से रिस्की तो हो सकते हैं, लेकिन फिर भी इनको ट्राई कर सकते हो। क्योंकि देखो ओवरऑल रिकॉर्ड्स की बात करें तो तैंतीस के एवरेज की करीबन गिनी हमें तीन मैच के अंदर सिक्सटी सेवन रन है और लास्ट मैच के अंदर भी तैंतीस रन की पारी है। तो वैसे तो बैटिंग से काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दे सकता है कभी भी। अनंतरा कृष्णन की बात करें तो 46 रन किए थे लास्ट मैच के अंदर। वैसे ओवरऑल रिकॉर्ड उनके ठीक ठाक थे, बैटिंग से नौ मैच के अंदर सिर्फ अट्ठावन रन थे, लेकिन लास्ट मैच के अंदर 46 रन की पारी खेली। तो I think शायद मुझे नहीं लगता कि कंटिन्यूसली ये सेम परफॉर्मेंस दे सकते हो, तो ये थोड़े से इनको मैं रिस्क के तौर पर इनको ड्रॉप करना चाहूँगा। बाकी सिजोमन जोसेफ, ये प्लेयर्स हमारे लिए कल की डिफरेंशियल पिक हो सकता है। देखो लेके तो जा सकता हूँ मैं, इवन इनको कैप्टन या वाइस कैप्टनशिप के तौर पर भी ट्राई कर सकते हैं। ऐसे सिजोमन जोसेफ सात मैच के अंदर बारह विकेट से टीम की कैप्टनशिप करवा रहा है और इनका परफॉर्मेंस की बात करूँ तो ये बहुत ही आला तरीन प्लेयर है, कभी भी बॉलिंग से सामने वाली टीम को सिंगल हैंडली ऐसे कॉलेप्स करवा सकता है। तो सिलोमन जोसेफ वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। केविन पीटर्स ऑस्कार बैटिंग से काफ़ी नीचे है, ओवर्स नहीं करवाए तो इसको मैं लेना प्रीफर नहीं करूंगा। बाकी बैटिंग ऑर्डर उनका बैटिंग एवरेज काफ़ी अच्छी है, ऐसे इक्यावन के एवरेज से तीन सौ इकसठ रन किए हुए, तो आपको डिफरेंशियल वे में ट्राई करना हो तो कर सकते हैं, क्योंकि अगर बैटिंग से ऊपर प्रमोट हो गया तो यहाँ से बड़ा परफॉर्मेंस दे सकता है। चंद्रन को सारी जनता लेके आएंगी तो सेफ जाने के लिए हमें भी उनको लेके जाना पड़ेगा। लास्ट मैच के अंदर चार विकेट निकाली, वैसे ओवरऑल रिकॉर्ड ठीक ठाक थे, ऐसे सात मैच के अंदर सिर्फ तीन विकेट थी, लेकिन फिर भी एज अ प्लेयर अभी तो उनको लेके जाना पड़ेगा। बाकी फजील फानूस यहाँ को यहाँ से गोकुल गोपीनाथ और यहाँ से विष्णु सुरेश, तो इन तीनों प्लेयर्स में से कम से कम नहीं तो एक या दो प्लेयर्स आपकी टीम के अंदर चाहिए ही चाहिए। तो बात करें ऐसे स्टार्टिंग ओवर्स की तो एफ फानूस और गोपीनाथ स्टार्ट करेंगे और डेथ ओवर्स में ऐसे वी सुरेश, फानुस और ऐसे गोपीनाथ डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करते हुए नजर आ सकते हैं। बाकी बेंच से अगर कोई भी खेलता है तो इनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करा दूंगा। तो आइए चलिए देख लेते हैं अभी हमारी फैंटेसी टीम कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे अवॉइड करके जा सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से तो यहाँ से सीधी पिक होने वाली है हमारे लिए मोहम्मद अजहरुद्दीन। बाकी और कोई ऑप्शंस की बात करते हैं, ऐसे वी राज वगैरह को ट्राई करना हो तो कर सकते हो। सूर्या ने लास्ट मैच के अंदर अच्छी पारी खेली तो इनको ट्राई करना हो तो कर सकते हो। बाकी बैटिंग सेक्शन की बात करें तो ऐसे अनंता कृष्णन को मैंने पिक किया हुआ है, लेकिन मैं इनकी जगह पर किसी और प्लेयर को भी ले सकता हूँ, लेकिन बैटिंग से बैटिंग से लिए यहाँ से मैं आर कुन्नू कुन्नू मिल के साथ जाना पसंद करूँगा। ऐसे एल ऑगस्टिन, यहाँ से ए अजीनास एम और यहाँ से आर कुन्नूमेल को मैंने पिक किया। बाकी अजीनास की जगह पर भी ऐसे अनंथा कृष्णन को आप ट्राई कर सकते हो। ऐसे ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें तो एस जोसेफ और एन अफराद को मैंने पिक किया है, बाकी डिफरेंशियल वे में आप इनको ट्राई कर सकते हो। बहुत ही रिस्की रहेंगे, लेकिन अगर ऊपर से बैटिंग कर लेते हो तो यहाँ से अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं। बाकी वी मनोहरन को जरूर ट्राई कर सकते हो। बॉलिंग सेक्शन से यहाँ से वी चंद्रन, यहाँ से एच डी, एफ फानुस, ए सलाम हमारी टीम के अंदर रहेंगे और यहाँ से वी पी कुमार, जो कि बहुत रिस्की होने वाले हैं, पंद्रह परसेंट सिलेक्शन है, लेकिन हमारी डिफरेंशियल पिक है। मैं तो खुद यहाँ से आ, कुछ बड़ा चेंजेस करना चाहूँ तो यहाँ से चंद्रन की जगह पर वी ए सुरेश को भी ट्राई कर सकता हूँ, लेकिन बहुत रिस्की हो जाएगा क्योंकि वी सुरेश जो है डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करवा लेता है, तो यहाँ से विकेट लेने के चांसेस अगले मैच में उनके थोड़े से ज़्यादा है। तो अभी के लिए कुछ इस तरह से टीम रह सकती है कि कैप्टन हमारे रहेंगे यहाँ से मोहम्मद अजरुद्दीन और यहाँ से वाइस कैप्टनशिप मैंने एस जोसेफ को दी है, जो कि बहुत ही रिस्की होने वाली है। तो आप भी अगर सेफ जाना चाहो तो आप सेफ पिक में जा सकते हो। तो अभी के लिए इस तरह से टीम रहेगी, लेकिन आज रही डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम में मिलेगी। फाइनल लाइनअप के बाद तो टेलीग्राम से जुड़ जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने ऑलरेडी लिंक अटैच किया हुआ है। इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं करता तो टेलीग्राम में जाकर आप सर्च करेगा FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपल उसे ज्वाइन कर लेना है। यहाँ अगर वीडियो अच्छा लगे वीडियो को आप लाइक और शेयर कर दीजिएगा। बाकी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आगे आने वाले और अच्छे मैचेस की वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक नए सरप्राइज वीडियो के साथ। तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बना रहो, अच्छी विनिंग करते रहो। बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।